अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज जो है वो हम आपको हम दिखाएंगे, बल्कि आप मेरी वीडियो में देख ही रहे हैं कि ये इस वक्त जो है वो चकोतरा नज़र आ रहा है आपको ग्रीन कलर का ना। आजकल मौसमी और चकोतरे का काफ़ी मौसम है, लेकिन इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। शुगर पेशेंट्स के लिए ये बहुत अच्छा होता है। आज मैं आपको बताऊंगी कि इसको निकालना और इसको इस्तेमाल करना कैसे किया जा सकता है। बेसिकली ये जो चकोतरा है उसको छीलना, उसको एक मेहनत तलब काम है, लेकिन मैं आपको सिर्फ पाँच मिनट में बता सकती हूँ कि आप चकोतरे के दो जूस के गिलास आसानी से कैसे हासिल कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई इलेक्ट्रिक मशीन इस्तेमाल नहीं करनी पड़ेगी, कुछ भी इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपने फर्स्ट स्टेप की तरफ, जो कि है ये। इसको आपने दो हिस्सों में छिलकों समेत काट के रख लेना है इस तरह से, इसकी शेप हो। दूसरा स्टेप ये है कि हमें किसी भी दुकान से प्लास्टिक की ये एक छोटा सा जो है वो जूस निकालने वाला सिट्रस प्रेस मिल जाएगा, जिसको हम हम पहले इसमें क्यूब्स डाल लेंगे ताकि हमारा बर्फ़ जो है वो जो जूस हम बनाएं वो ठंडी रहे। तो हम इसको ऐसे बंद कर लेंगे और इसमें ये देखें बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें लॉक करने वाली भी चीज़ें जो है। तो इस मशीन से मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाती चलूँ। ये मशीन जो है वो आपको बाज़ार से कहीं पे कहीं से भी किसी भी प्लास्टिक की दुकान से ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो डेढ़ सौ नहीं तो दो सौ में तो मुयस्सर होगी आपको। इलेक्ट्रिक मशीन उसमें बहुत ज़्यादा आपको मेहनत करना पड़ती है। उसमें से जब छिलके निकल आते हैं तो वो फिर मशीन को साफ़ करना, उसको धोना, और समटाइम बिजली नहीं होती है तो फिर आप जूस कैसे पी सकते हैं आसानी से। पाँच मिनट में एक चकोतरे का ग्लास तैयार। तो अगला स्टेप चलते हैं, हम आपको जूस निकालना दिखा। तो सबसे पहले ये है कि ये जो चकोतरा है इसकी आपको कोई बीज नहीं निकालने पड़ेंगे, कोई छिलका नहीं उतारना पड़ेगा, कुछ भी आपको इसमें से इसके जो चावल हैं वो भी निकालने नहीं पड़ेंगे, बल्कि सिर्फ पाँच मिनट में इसको थोड़ा थोड़ा सा हल्का हल्का सा प्रेस कर लें ताकि ये थोड़ा नरम हो जाए। और अगर ऐसे करेंगे तो ये खुद ही से बीज जो हैं वो निकल आएंगे और आप आराम से इसको बीजों को अलग कर लेंगे। तो इसी तरह अगला प्रोसेस भी है। नेक्स्ट है, इसके ऊपर दरमियान वाला जो है ना ये इसके ऊपर आएगा। उसके बाद आपने इसको लाइट लाइट सा प्रेस करना है, लाइट लाइट सा प्रेस। अब मुझे आवाज़ भी आ रही है कि इसमें से जूस जो है वो निकल के नीचे जो है वो जग है उसमें जमा होता जा रहा है। तो एक थोड़ी सी बस मेहनत है कि आपको हाथों को थोड़ी सी जान लानी पड़ेगी ताकि आपका ये वाला प्रोसेस जो है ना, अब दो मिनट के अंदर ये देखिए बिल्कुल खाली हो गया। इसमें से सारा जूस जो है वो हमने निकाल लिया है विद इन टू और थ्री सेकेंड्स। अब अगला जो है एक और आ, करके देखते हैं ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए।
थोड़ा सा ये देखिए, ये भी बिल्कुल खाली हो चुका है। अच्छा, एक चीज़ और होती है कि समटाइम जो है वो हम जब जूस निकाल रहे हैं तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे इकट्ठी हो गई हैं, और जो अगला हम अगले के जब जूस निकालने लगेंगे तो ये जो थोड़ी सी हर्डल्स क्रिएट करेगा। तो हम क्या करेंगे, इसको सबसे पहले निकाल लेंगे और देखें इसके अंदर जूस जो है वो जमा हुआ हुआ है। इसको हम किसी और बर्तन में या प्लेट में निकाल लेंगे ताकि, एक मिनट इसको, अच्छा जी, अब ये दूसरा फिर से हम, अगर आपने इसको थोड़ा सा टाइटली पकड़ना है तो आप इधर से अच्छे से पकड़ सकते हैं, कि ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। आपको बस थोड़ी सी हाथों को जो है वो ग्रिप अपनी मजबूत करनी पड़ेगी। आज पता नहीं मेरे हाथ पे शायद कुछ ऑयल ऑयल लगा हुआ है, इसके ऊपर कुछ ऑयल है, फिसल रहा है। ये देख, सारा खाली हो गया, कुछ नहीं छोड़ना, इसका कचूमर निकालना है और सारा का सारा जूस जो है वो पीने के लिए इस्तेमाल करना है। अच्छा, एक चीज़ और है, इससे पहले मेरी एक मशीन ख़राब हो गई थी, ऐसे ही मैंने कुछ ज़्यादा उस पर वज़न डाल दिया था और वो टूट गई थी। तो आपने ये ख्याल रखना है कि इतना वज़न नहीं डालना अपना सारा का सारा वज़न, के <laughs> मेरा शायद कुछ वज़न ज़्यादा था इस वजह से टूट गई। <laughs> ये ले जी, ये ले जी, एक और खाली हो गया। मतलब अगर हम तीन चकोतरे लें तो हम इसमें से ढाई नहीं तो तीन ग्लास तो जूस हासिल कर सकते हैं। और अगर हम बाज़ार से एक ग्लास लें तो वो एक सौ बीस से एक सौ तीस रुपये का मिलेगा। तो मैं आपसे कह रही थी कि एक चकोतरा जो है वो आपको दस से पंद्रह रुपये में दस्तयाब होगा, तो इसका मतलब आपका पचास रुपये में आपको ढाई से तीन ग्लास जो हैं वो फ्रेश, मिलावट के बगैर अपने हाथ से बना जो है वो चकोतरे का जूस जो है वो मिल जाएगा। और इसमें भी थोड़ा सा और जूस है, मैं थोड़ा सा कोशिश करती हूँ कि इसको मुकम्मल को ख़त्म करूँ, और ये वो हो गया। अच्छा, अब इसका फाइनल टच देते हैं आपको, और थोड़ा सा ये मैं सारा वॉश कर लूँ, साफ़ कर लूँ, उसके बाद फाइनल टच की तरफ आते हैं। तो ये तीन चकोतरों को हमने अच्छी तरह किया है, तो ये हमारे पास जूस जो है वो निकला है। इसके फाइनल लुक की तरफ चलते हैं। ये ग्लास है, ऐसा ही ग्लास जो है वो आपको किसी भी जूस कॉर्नर से या जूस शॉप से मिलेगा। इसको हम भरना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गिर इसलिए रहा है कि मैंने बर्फ़ को ब्लॉक किया हुआ है और बर्फ़ जो है वो अंदर जाने नहीं दे रही, लेकिन फिर भी चले, जिसको जितना ठंडा चाहिए होगा वो मिल सकता है। ये देखिए, खूबसूरत, मज़ेदार, टेस्टी, यमी जूस जो है वो तैयार हो गया है। इसके अंदर आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक काला नमक भी डाल सकते हैं और वाइट वाला नमक डाल के भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको पी सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना मत भूलिएगा। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल के आइकन को प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि रोज़ाना की अपडेट्स आपको मिलती रहें।